तो क्लास टेंथ साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए आपको प्लेलिस्ट पर जाना होगा और चेक करना होगा class tenth science important question, ठीक है। अब यहीं पर आपके solve model paper, class ten science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी वीडियोस लगभग 50 से 100 वीडियोस के बीच में इसी प्लेलिस्ट पर सभी वीडियोस अपलोड हैं, ठीक है। अब आपको इन सभी वीडियोस को देखना है और विज्ञान में अच्छे से अच्छे नंबर लाना है। सॉल्व मॉडल पेपर भी आपको इसी प्लेलिस्ट पे देखने को मिलेगा, तो आप लोग प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिए।
बोलना नहीं है, बहुत पीट दूंगा। मनुष्य में दो लिंग संलग्न रोग क्या है? मनुष्य में पूछ रहा है दो लिंग संलग्न रोग। मनुष्य में लिंग संलग्न रोग, नहीं उसे लगा रहने दो यार, जाओ दे दो, अच्छा ठीक है, ठीक है। मनुष्य में दो लिंग संलग्न रोग क्या होते हैं? ठीक है, लिंग संलग्न रोग सबसे पहली बात समझ लेते हैं, मतलब जो STD, sorry sexual transmission disease, ठीक है, जो शादी के बाद फैलता है या सेक्सुअल एक्टिविटी करने के दौरान फैल जाता है, तो उसको बोलते हैं लिंग संलग्न रोग। मतलब जो लिंगों के द्वारा रोग फैलता है, लिंग संलग्न रोग फैलता है। पहला होता है colour blindness, वर्णाधता, ठीक है। पहला क्या हुआ? तो पहला हुआ colour blindness, वर्णाधता, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? बोलते हैं colour blindness, C O L O U R B L I N D N E double S. इसके बारे में पूरा फुल डिटेल बात करने वाले बच्चे। इसके बाद दूसरा आएगा हीमोफीलिया, हीमोफीलिया, ठीक है। तो ये हुआ अपना हीमोफीलिया और colour blindness. मिटा दे इसको नीचे वाला जीन वाला। चलो अब इन दोनों के बारे में यहीं पे बात करेंगे। हीमोफीलिया colour blindness जिंदगी भर काम आने वाला है, देख लेना, ठीक है। हीमोफीलिया और colour blindness हमेशा तुमसे पूछा जाएगा। महामैराथन क्लास के अंदर आज कोई थकना नहीं चाहिए, ठीक है। कोई भी बच्चा थक हार के बैठ नहीं जाएगा, है ना। मैं भी सोचो बिना आज का सुबह का खाना खाए हुए नाश्ता करके मैं भी क्लास ले रहा हूं आप लोगों की, ठीक है। थक के हारना नहीं है कि थक के हार के बैठ जाओ मुंह बना के, नहीं, गलत बात, सबसे गंदी बात होती है, दुनिया की सबसे गंदी बात होती है थक के बैठना, ठीक है यार। देखो जिंदगी में सोने का वक्त तुम्हें बहुत मिलेगा, मर जाओगे ना तो उधर ही सोते रह जाओगे सब लोग, ठीक है। मरने के बाद पूरी जिंदगी सोने के लिए ही होती है, लेकिन अभी अपन लोग को काम करना है। मेरे हाथ में इंक गिर गया है ना, अभी अपन लोग को काम करना है, तो जितना भी काम कर सको उतना कर लो, जितना भी कुछ कर सको उतना कर लो, नहीं तो फिर एक ना एक दिन देखो सबको मरना है। वही नॉर्मल जिंदगी तुम भी जी, जी के निकल जाओगे, कोई तुम्हें याद करने वाला नहीं है, ठीक है।
जिंदगी में कभी भी मेहनत करने से पीछे मत हटना, हमेशा आगे बढ़ते रहो। क्लियर है? चलो अब अपन लोग देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है अपने पास वर्णाधता, colour blindness. इसके अंदर होता क्या है? सबसे पहले इसके अंदर रंगों की पहचान नहीं होती है। और कौन से रंगों की पहचान नहीं होती है? तो लाल और हरे, ठीक है, रेड और ग्रीन कलर की पहचान नहीं होती है, उसको बोलते हैं colour blindness. ठीक है, लाल और हरा रंग जो व्यक्ति नहीं पहचानता है उसको बोलते हैं तुम्हें वर्णाधता हो गया है। और तुम्हें पता होगा कि ट्रेन में, ठीक है, रेलवे में लाल और हरे की पहचान करना बहुत जरूरी होता है, इसलिए colour blindness वाले व्यक्ति को रेलवे में नौकरी नहीं दी जाती है। ठीक है, अब देखो ये जो colour blindness है इसकी खोज 1876 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1876 ईस्वी में। कौन किया था? हॉर्नर ने। याद कर लेना, हमेशा पूछा जाएगा कौन किया था? हॉर्नर ने किया था। कब किया था? 1876 के अंदर। इसके अंदर होता क्या है? लाल और हरे की पहचान नहीं होती है। ठीक है, इसको प्रोटीन दोष या फिर डाल्टोनिज्म बोलते हैं। ठीक है, इसी रोग को बोलते हैं क्या? डाल्टोनिज्म। ठीक है, इसी रोग को बोलते हैं डाल्टोनिज्म, इसी को बोलते हैं रेड ग्रीन ब्लाइंडनेस। ठीक है, समझना, अगर तुम लोगों से ऐसे क्वेश्चन पूछ जाए कि डाल्टोनिज्म क्या होता है, ठीक है, तो भी बता देना। अगर वर्णाधता पूछ रहा है तो भी बता दे, colour blindness पूछ रहा है तो भी बताओ, अगर रेड ग्रीन ब्लाइंडनेस पूछ रहा है तो भी बताओ क्या होता है। ठीक है, खत्म। चलो अब क्या होता है इसमें, समझ लो जीन के लेवल पर कैसे खेल होता है। इसका एक अप्रभावी जीन होता है, इसका जो अप्रभावी जीन होगा, ठीक है, जिसको बोलते हैं रेसेसिव जीन। क्या बोलते हैं? रेसेसिव जीन। ठीक है, अप्रभावी जीन, रेसेसिव जीन इसका यक्स क्रोमोसोम पर स्थित होता है। colour blindness, ये देखो यक्स क्रोमोसोम। अब देखो होगा क्या इसमें, महिलाओं का क्या होता है, महिला का क्या होता है समझना, महिला का होता है यक्स और यक्स, और नर का क्या होता है यक्स और वाई। तो इसमें किसमें ज्यादा संभावनाएं होती हैं? ये अप्रभावी है, अगर दोनों के अंदर होगा तो प्रभाव दिखाएगा। ठीक है, देखो अब समझो, यहां पे मेन समझना है, महिला के अंदर ये एक में होगा तो कोई प्रभाव नहीं दिखाएगा, महिला colour blindness नहीं होगी, लेकिन उसके बच्चे हो सकते हैं। अगर ये महिला के अंदर दोनों यक्स पर स्थित है तो, तो महिला वर्णांधता से ग्रसित है, तो, तो उसके सभी बच्चों में हो जाएगा। लेकिन अगर एक पर है तो ये खाली महिला वाहक का काम करेगी, ठीक है, वेक्टर का काम करेगी, समझना। लेकिन अगर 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 नर के अंदर, एक पुरुष के अंदर यही यक्स गुणसूत्र पर एक वर्णांधता का जीन उपस्थित है, वर्णांधता के लक्षण हैं उसके अंदर, यक्स क्रोमोसोम के अंदर, तब चाचा, ये जो चाचा है ना, ये चचवा, इसको वर्णांधता हो गई, हो गई। इसको वर्णांधता कहाँ से मिला? ये महिला से मिला, क्योंकि ये महिला जिस महिला से शादी किया था उस महिला के अंदर कोई भी रोग का लक्षण नहीं था, लेकिन वो एक वाहक थी, वो एक वेक्टर थी। और किस चीज का वेक्टर थी? तो वर्णांधता का वो वेक्टर थी। इसीलिए ये वर्णांधता रोग महिलाएं सिर्फ इसकी वाहक होती हैं, ठीक है, लेकिन ये पुरुषों के अंदर हावी हो जाता है, पुरुषों के अंदर ये हो जाता है, ठीक है। ये चीजें हैं। क्लियर है यहां तक? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, बताओ, समझ गए ना? तो ये वर्णांधता रोग ज्यादातर किसमें देखने को मिलता है? तो ज्यादातर ये अधिक पुरुषों के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। ये यक्ष गुणसूत्र पर स्थित रहता है और वाई गुणसूत्र पर इसके युग्म विकल्पी का अभाव रहता है। वाई गुणसूत्र पर इसके युग्म विकल्पी जो है उसका अभाव रहेगा, मतलब हाँ थोड़ा थोड़ी रहेगा, बाकी पूरा ये लक्षण प्रकट कर देगा। ये हुआ आपका हीमोफीलिया, वो सॉरी colour blindness खत्म, ठीक है। यहां से एमसीक्यू बनेंगे, जितने भी क्वेश्चन बनेंगे फोर डालो, क्योंकि ये मैराथन क्लास है आज की, ठीक है। आज की बच्चे ये मैराथन क्लास है, रुकना नहीं चाहिए, ठीक है। बायोलॉजी में जितने भी नंबर, बायोलॉजी मतलब 20 का 20 पूरे नंबर लेकर आएंगे अपन लोग, ठीक है। देखो क्लास टेंथ साइंस के, क्लास टेंथ बायोलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए आपको प्लेलिस्ट पर जाना होगा और वहीं प्लेलिस्ट पर सभी वीडियोस अपलोड हैं, ठीक है। वहां पर जाकर के आप लोग देखो उन चीज को, क्लियर है। चलो आगे आओ, आगे आता है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया की खोज किया था हेल्डेन ने, हीमोफीलिया हेल्डेन, ठीक है, हेल्डेन, ठीक है। हीमोफीलिया कहां मिला? तो हीमोफीलिया इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया के कुछ संतानों में मिला, ठीक है। इसलिए इस हीमोफीलिया को क्यून डिजीज भी बोलते हैं, ठीक है, क्यून डिजीज। हीमोफीलिया की खोज हेल्डन ने किया था और इसको क्यून डिजीज बोलते हैं क्योंकि ये महारानी विक्टोरिया के कुछ संतानों में मिला था हीमोफीलिया। हीमोफीलिया के अंदर होता क्या है, हमारा ये लगा कट, अरे यार ब्लैक से लगा दिया यार, मतलब हमारा ब्लड, ब्लड, ब्लड ब्लैक थोड़ी ना, ये देखो रेड से ये लगा है कट, हमें खून निकलने लगा यार, खून निकलने लगा, अभी देखो देखो खून निकलने लगा, आप देख रहे हो मैं सूख गया यार, सूख गया, खत्म। कैसे खत्म हो गया? क्योंकि इसके अंदर जो रक्त को स्कंदित करने वाले जो फैक्टर हैं वो थे। अब मेरे को है हीमोफीलिया, है ना, है हीमोफीलिया, समझ लो, अबे है नहीं, झूठ बोल रहा हूं, ठीक है, बोले है है, सबको बताने लगो कि भाई अमन सर को हीमोफीलिया है, है वे कुछ नहीं बता रहा हूं, ठीक है। अब देखो होता क्या, तुमने लगा दिया कट, खून निकलता जा रहा है, शिट निकल रहा है यार, हटा हटा निकल रहा है, पहुंच रहा हूं फिर भी निकल रहा है, पहुंच रहा हूं फिर भी निकल रहा है, अबे यार कब तक निकलेगा खून, इसका बंद ही नहीं हो रहा है। तो, तो डॉक्टर को कॉल किया, भाई डॉक्टर बता इधर यार अमन सर की खून निकल रहा है, बंद ही नहीं हो रहा, क्या करेगा?
डॉक्टर ने बोला साले उसको कहीं हीमोफीलिया तो नहीं है, ब्लड चेक किया उसका? बोला ब्लड तो चेक ही नहीं किया। बोला पगले उसको हीमोफीलिया है, अब उसका खून निकलता रहेगा, वो मर जाएगा। समझ गए हीमोफीलिया में क्या होता है? खून निकलता रहता है, ठीक है, और खून तब तक निकलता है जब तक शरीर से खत्म नहीं हो जाता। इसलिए ऑपरेशन करने से पहले ना लोगों का हीमोफीलिया वाला जांच करवा लेते हैं ब्लड के अंदर, किसके कहीं हीमोफीलिया का वाहक तो नहीं है। और सेम प्रोसेस हीमोफीलिया का जो अप्रभावी जीन ना बिल्कुल ऐसे ही वर्क करता है, वो यक्स गुणसूत्र पर स्थित होता है और हीमोफीलिया की महिलाएं ना वाहक होती हैं, वेक्टर की तरह कार्य करती हैं, और वो वाई गुणसूत्र पर उसका युग्म विकल्पी का अभाव होता है। और ये हीमोफीलिया अधिकतर किसके अंदर देखने को मिलता है? तो ये अधिकतर नर के अंदर देखने को मिलता है, अधिकतर पुरुषों के अंदर देखने को मिलता है। यानी कि हीमोफीलिया और वर्णांधता ज्यादातर किसके अंदर देखने को मिलता है? तो हीमोफीलिया और वर्णांधता ज्यादातर पुरुषों के अंदर देखने को मिलता है। ठीक है, ये क्लियर हुआ। अब डॉक्टर ने बोला भाई उसको हीमोफीलिया है, अब तो वो गया, अब तो लो रोना गाना शुरू है, भैया अब हमको पढ़ाएगा कौन, है ना, यहाँ मेरी जान की पड़ी है, मेरे पर तो कोई फर्क नहीं है ना। जल्दी से लाइक लगाओ, लाइक करो, लाइक करो जल्दी से, समोसे लाइक करो तो जल्दी से लाइक करो। अपन लोग अब आगे बढ़ते हैं। हीमोफीलिया क्या है? हीमोफीलिया उस रानी के अंदर, विक्टोरिया के अंदर आया कैसे? तो हीमोफीलिया ना उत्परिवर्तन के कारण से आया था। ठीक है, उत्परिवर्तन क्या होता है? उत्परिवर्तन के परिणाम स्वरूप ये लक्षण आया था। ठीक है, म्यूटेशन, उत्परिवर्तन के परिणाम स्वरूप ये हीमोफीलिया आया था। किसके अंदर? महारानी विक्टोरिया के अंदर। और, और इसके जीन को, ये जो इसका जीन है ना, हीमोफीलिया उत्पन्न, रोग उत्पन्न करने वाले का जो जीन, ठीक है, वो यक्ष गुणसूत्र पर तो स्थित रहता है, लेकिन इसके जीन को, ये इसका जीन कहां पे स्थित रहता है? यक्ष गुणसूत्र पर स्थित रहता है। ठीक है, और इसके जीन को बोलते हैं एंटी हीमोफिलिक ग्लोबुलिन जीन। ठीक है, क्या बोलते हैं? एंटी हीमोफिलिक ग्लोबुलिन जीन ये बोलते हैं। थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, बड़े में आएगा आगे चल के। और क्या है? और हीमोफीलिया के अंदर रक्त रक्त लगातार बहता रहता है, यानी कि रक्त का स्कंदन जो है, रक्त का स्कंदन नहीं हो पाता है। ठीक है, हीमोफीलिया के अंदर। और रक्त को स्कंदित करने वाले जो फैक्टर हैं आगे पढ़ोगे वो हैं जैसे वी ट्रिपल आई अपना, इसके बाद आई एक्स, या यक्स आई, ये होते हैं कारक, ये कारक रक्त को स्कंदित करते हैं। लेकिन जिसके अंदर हीमोफीलिया रहता है उनके अंदर ये कारक नहीं होते हैं, V triple I, I X या यक्स आई कारक नहीं होते, जिसके कारण से उसका ब्लड नहीं क्लॉट होता है, ब्लड नहीं जमता है। और जब उसका ब्लड जमेगा नहीं चाचा तो क्या हो जाएगा उसको, उसको हो जाएगा हीमोफीलिया, ठीक है, उसको हो जाएगा ये रोग। क्लियर है। और इसका जो एलील होता है, ये जो एलील ही होता है, इसको एलील बोलते हैं, ठीक है, इसका एलील वाई गुणसूत्र पर नहीं उपस्थित होता है, ठीक है। या पुरुषों में केवल यक्स गुणसूत्र होने पर, देखो पुरुषों के अंदर यक्स में जाएगा तो प्रभावी हो जाएगा, वाई में होने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। रेसेसिव जीन उसके अंदर हीमोफीलिया उत्पन्न कर देगा। और स्त्रियों में जब हीमोफीलिया होगा, जब दोनों गुणसूत्र पर हो, ठीक है, यक्स यक्स दोनों पर हो, तभी उसके अंदर हीमोफीलिया होगा। लेकिन इस स्त्रियों के अंदर लगभग एक गुणसूत्र पर होता है और उनको हीमोफीलिया का लक्षण प्रकट नहीं होता है। जब उनका बच्चा होता है, आगे बच्चा बढ़ता है, तब उसके अंदर बच्चों के अंदर हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो वाहक थी, वेक्टर थी, ठीक है। चलो आगे क्वेश्चन एक।